तिमुथ ही उसके नाम पॉलूस प्रेरित की दूसरी पत्री अध्याए एक पॉलूस की ओर से जो उस जीवन की प्रतिक्या की अनुसार, जो मसीही इशू में है, परमेश्वर की इच्छा से मसीही इशू का प्रेरित है. प्रिये पुत्र तिमुथी उसके नाम परमेश्वर पिता और हमारे प्रखु मसी इशु की ओर से तुझे अनुग्रहे और दया और शान्ती मिलती रहे जिस परमेश्वर की सेवा में मैं अपने बाप दाधों की रिती पर शुद विवेक से करता हूं उसका धन्यवात हूं की अपनी प्रार्थनाओं में तुझे लगातार स्परण करता हूं तेरे आसुओं की सुधी करक करके रात दिन तुझ से भीट करने की लालसा रखता हूं की आनंद से भर जाओ मुझे तेरे उस निशकपट विश्वास की सुधी आती है जो पहले तेरी नानी लोईस और तेरी माता युनिकिये में था और मुझे निश्चे हुआ है कि तुझ में भी है इसी कारण मैं तुझे सुधी दिलाता हूँ कि तु पर्वेश्वर के उस वर्धान को जो मेरे हाथ रखने के दुआरा तुझे मिला है चमका दे क्योंकि पर्वेश्वर ने हमें भय की नहीं पर सामर्थ और प्रेम और सयम की आत्मा दी है इसलिए हमारे प्रभु की गवाही से और मुझे से जो उसका पैदी हूँ लच्जित ना हूँ पर उस परमेश्वर की सामर्थ के अनुसार सू समाचार के लिए मेरे साथ दुख उठा जिसने हमारा उत्थार किया और पवित्र बुलाहट से बुलाया और ये हमारे कामों के अनुसार नहीं पर अपनी मनसा और उस अनुग्रह के अनुसार है चो मसीही यिशु में सनातन स हम पर हुआ है पर अब हमारे उद्धार करता मसीही यिशू के प्रकट होने के द्वारा प्रकाश हुआ जिसने मृत्यू का नाश किया और जीवन और अमरता को उस सू समाचार के द्वारा प्रकाश मान कर दिया जिसके लिए मैं प्रचारक और प्रेरित और उप्तेशक भी ठ जाता नहीं कि मैं उसे जिसकी मैंने प्रतीती की है जानता हूँ और मुझे निश्चे है कि वो मेरी थाथी की उस दिन तक रखवाली कर सकता है जो खरी बातें तुने मुझे से सुनी हैं उनको उस विश्वास और प्रेम के साथ जो मसीही यिशु में है अपना अधर्श बना कर रख और पवित्रात्मा के द्वारा जो हम में बसा हुआ है इस अच्छी थाथी की रखवाली कर तु जानता है कि आसिया वाले सब मुझे से फिर गए हैं जिन में पुली लुस और हिर्मु गिने से उन्हें सी फुरुस के घराने पर प्रभूताया करें क्योंकि उसने ब भूंड कर मुझसे भेंट की प्रभु करें कि उस दिन उस पर प्रभु के रया और जो जो सेवा उसने इफिस्स में की है उन्हें भी तु भली भाती जानता है अध्याएदो इसलिए हे मेरे पुत्र तो सनु ग्रह से जो मसीह में है बल्वंत हो जा और जो बातें तुने ब अश्वासी मनुष्यों को सौब दे जो औरों को भी सिखाने के योके हो मसीह यिशू के अच्छे योध्धा की नाई मेरे साथ दुख उठा जब कोई योध्धा लड़ाई पर जाता है तो इसलिए कि अपने भरती करने वालों को प्रसंद करे अपने आप वो संसार के कामो में नहीं फसाता फिर अखाड़े में लड़ने वाला यदी विधी के अनुसार ना लड़े तो मुकुट नहीं बाता जो ग्रिस्त परिश्रम करता है फलकांश पहले उसे मिलना चाहिए जो मैं कहता हूं उस पर ध्यान दे और प्रभू तुझे सब बातों की समझ देगा य यहां तक की कैद भी हूं परन्तु परमेश्वर का वचन कैद नहीं इस कारण मैं चुने हुए लोगों के लिए सब कुछ सहता हूं कि वे भी उस उत्धार को जो मसीही इशु में है अनंत महिमा के साथ पाई ये बात सच है कि यदि हम उसके साथ मर गए हैं तो उसके साथ जिएंगे भी यदि हम धीरच से सहते रहेंगे तो उसके साथ राज्य भी करेंगे यदि हम उसका इंकार करेंगे तो वो भी हमारा इंकार करेगा यदि हम अविश्वासी भी हों तो भी वो विश्वासयों के बना रहता है क्योंकि वो आप अपना इंकार नहीं कर सकता इन बातों की सुधी उन्हें दिला, और प्रभु के सामने चिता दे, कि शब्दों पर तर्क वितर्क ना किया करें, जिनसे कुछ लाब नहीं होता वरन सुनने वाले बिगड़ जाते हैं, अपने आपको परमेश्वर का ग्रहन योग्ये और एक ऐसा काम करने वाला ठेहराने का प भक्ती में बढ़ते जाएंगे, और उनका वचन सड़े घाओ कि नाई फैलता जाएगा, हुमिनेयुस और फिलेतुस सुनी में से हैं, जो ये कहकर कि पुनर्थान हो चुका है, सक्त्य से भटक कए हैं, और कितनों के विश्वास को उलट-उलट कर देते हैं, तो भी किश्वर की पक की नेव बनी रहती है, और उस पर ये छाप लगी है कि प्रभू अपनों को पहचानता है, और जो कोई प्रभू का नाम लेता है, वो अधर्म से बचा रहे हैं, बड़े घर में ना केवल सोने चांदी ही के, परकाठ और मिट्टी के बरतन भी होते हैं, कोई कोई आदर और कोई-कोई अनादर के लिए, यदि कोई अपने आप को इन से शुद्ध करेगा, तो वो आदर का बरतन और पवित्र ठहरेगा, और स्वामी के काम आएगा, और हर भले काम के लिए तयार होगा, जवानी के अभिलाशाओं से भाग, और जो शुद्ध मन से प् श्वास और प्रेम और मिल मिलाप का पीछा कर, मुर्खता और अविद्या के विवादों से अलग रहे, क्योंकि तु जानता है कि उनसे जगड़े होते हैं, प्रभु के दास को जगडालू होना ना चाहिए, पर सब के साथ कुमल और शिक्षा में निपौन और सहनशील हो, व और इसके द्वारा उसकी इच्छा पूरी करने के लिए सचेत होकर शैतान के फंदे से छूट जाए। अध्यायती पर यह जान रख कि अंतिम दिनों में कठिन समय आएंगी, क्योंकि मनुष्य अपस्वार्थी, लोभी, टींगमार, अभिमानी, निंगक, माता-पिता की आग्या चालने वाले, क्रितक्न, अपवित्र, मया रहित, क्षमा रहित, दोश लगाने वाले, असायमी, कठोर, भले के बैरी, विश्वास घाती, ठीट, कमंडी, और परमेश्वर के नहीं, वर अंसुख विलासी के चाहने वाले होंगे, वे भक्ती का भेश तो धरेंगे, पर उसकी शक्ती को ना मानेंगे, ऐसों से परे रहना, इन ही में से वे लोग हैं, जो घरों में दबे पा गुश जाते हैं, और उन छिछोरी स्त्रियों को वश में कर लेते हैं, जो पापों से दवी, और हर प्रकार की अभिलाशाओं के वश में हैं, और सदा सीखती तो रहती हैं, पर सत्य की पहचान तक कभी नहीं पहुँशते हैं, और जैसे ये नेस और यम्ब्रेस ने मूसा क विरोध किया था, वैसे ही ये भी सत्य का विरोध करते हैं, ये तो ऐसे मनुष्य हैं, जिनके बुद्धी प्रश्ट हो गई हैं, और वे विश्वास के विशे में निकम में हैं, पर वे इस से आगे नहीं भढ़ सकते, क्योंकि जैसे उनकी अग्यानता सब मनुष्यों पर प्रगठ हो गई थी, वैसे ही इनकी भी हो जाएगी, पर तुने उपदेश, चालचलन, मंसा, विश्वास, सहनशीलता, प्रेम, धीरज, और सताय जाने, और दुख उठाने में में मेरा सात्या, और ऐसे दुखों में भी, जो अन्ताकिया, और इकुनियुम, और लुस्तरा में मुझ पर पड़े थे, और और दुखों में भी, जो मैंने उठाए हैं, परन्तु प्रभू ने मुझे उन सब से छुडा लिया, पर जितने मसीही यिशु में भक्ती के साथ जीवन बिताना चाहते हैं, वे सब सताय जाएंगे, और दुष्ट, और भहकाने वाले धोखा देते हुए और धोखा खाते हुए बिगरते चले जाएंगे, पर तु इन बातों पर जो तुने सीखी है और प्रतीती की थी, ये चानकर तृट बना रहे, कि तुने उन्हें किन लोगों से सीखा था, और पालकपन से पवित्र शास्त्र तेरा जाना हुआ है, जो तुझे म अवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है, और उप्तेश, और समझानी, और सुधार्णी, और धर्म की शिक्षा के लिए लाभ दायक है, ताकि परमेश्वर का जन सिध्ध बने, और हर एक फले काम के लिए तत्पर हो जाए। अध्याय चार कि लोग खरा उपदेश ना सह सकेंगे, पर कानों की खुझली के कारण, अपनी अभिलाशाओं के अनुसार, अपने लिए बहुत थेरे उपदेशक बठोर लेंगे, वे अपने कान सत्य से फेर कर कथा कहानी उपर लगाएंगे, पर तू, सब बातों में सावधान रहे, मेरे कूच का समया पहुचा है, मैं अच्छी कुष्टी लड़ चुका हूँ, मैंने अपनी दोड़ पूरी कर ली है, मैंने विश्वास की रखवाली की है, भविश्य में मेरे लिए धर्म का वो मुकुट रखा हुआ है, जिसे प्रभू, चो धर्मी और न्याईी है, मुझ क्योंकि देमास ने इस संसार को प्रियजान कर मुझे छोड़ दिया है, और थिस सलुनिको को चला गया है, और क्रेंस केंस गल्तिया को और तितुस दल्मतिया को चला गया है, केवल लूका मेरे साथ है, मरकुस को लेकर चला, क्योंकि सेवा के लिए वो मेरे बहुत काम का है तुखी कुस को मैंने इफिसुस भी जाए जो बागा में त्रुवास में कर्पुस के हाँ छोड़ाया जब तो आए तो उसे और पुस तके विशेश करके चर्म पत्रों को लेते आना सिकंदर ठठेरे ने मुझसे बहुत बुराईया की है प्रभू उसे उसके कामों के अनुसार बदला देगा तू भी उससे साफधान रहे क्योंकि उसने हमारी बातों का बहुत ही विरोद किया मेरे पहले प्रत्युत्तर करने के समय में किसी ने मेरा साथ नहीं दिया वरन सब ने मुझे छोड़ दिया था भला हो कि इसका उनको लेखा न देना पड़े परन्तु प्रभू मेरा सहायक रहा और मुझे सामर्थ दी ताकि मेरे द्वारा कूरा पूरा प्रचार हूँ और सब अन्यजाती सुन ले और मैं तो सिंग के मुझे छोड़ाया गया और प्रभू मुझे हर एक बुरे काम से छोड़ायेगा और अपने स्वर्गिये राज्य में उत्थार करके पहुचाएगा उसी की महिमा युगान युग होती रहे आमीन प्रिस्का और अक्विला को और उनैसी फुरुस के घराने को नमस्कार एरास्तुस कुरिन्थुस में रहके आ और त्रफिमुस को मैंने मिले तुस में बीमार छोड़ा है जाड़े से पहले चले आने का प्रयात्न का विभलुस और पुंदेश और लेनुस और क्लॉदिया और सब भाईयों का तुझे नमस्कार प्रभू तेरी आत्मा के साथ रहे तुम पर अनुग्रह होता रहे झाल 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 झाल